Guys, welcome back to AsaanHai with Aditya channel. Here we learn basic English in a different format. यह एक नई सीरीज़ है हमारे चैनल पर जहां पर हम इंग्लिश रीडिंग की और इंग्लिश के शब्दों को समझने की, वाक्यों को समझने की कोशिश करेंगे। इंग्लिश के अंदर सबसे पहले जो लिखा हुआ है उसको समझना और उसको पढ़ना ज़रूरी है। तो ये दोनों चीज़ें मैं इस सीरीज़ के तहत आपको कराऊंगा। तो चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। पहले इसकी रीडिंग हम करते हैं। My dog and I. My dog, my का मतलब मेरा, डॉग का मतलब कुत्ता, मेरा कुत्ता, एंड, एंड का मतलब और, आई मेरा कुत्ता और मैं, ये इसका हिंदी मीनिंग हुआ। How are dogs different from us, let us read to find out. यहाँ पर कह रहा है how are, कैसे हैं डॉग्स डिफरेंट, अलग हम लोगों से, फ्रॉम अस, हम लोगों से कैसे अलग है। Let us, चलिए, read to find out, read करते हैं इसे फाइंड आउट करने के लिए, इसका पता लगाने के लिए। यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए हैं, इनके अर्थ वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएंगे इनकी मीनिंग। जैसे कि यहाँ पर है tail, fur, hair, arms, tongue, speak, barks, small, big और लार्ज। इनके मीनिंग आपको लास्ट में ज़रूर मिल जाएंगे। टेल का मतलब होता है पूंछ, फर का मतलब होता है जो किसी भी जानवर के ऊपर जो फर होता है, जो बाल होते हैं उसे फर कहते हैं इंग्लिश में। हेयर्स, हेयर तो आपको पता ही है, बाल होते हैं। आर्म्स हाथ, टंग जीभ, स्पीक का मतलब बोलना, बार्क्स का मतलब भौंकना, स्मॉल का मतलब छोटा, बिग का मतलब बड़ा और लार्ज का मतलब भी होता है बड़ा। ठीक है, ये इनके मीनिंग है। इन मीनिंग के अंतर से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि कुत्ते किस तरह से अलग होते हैं इंसानों से, इस इंग्लिश स्टोरी के माध्यम से। अब जैसे यहाँ पर ये बच्चा कह रहा है I have a black hair, मेरे कैसे हैं, ब्लैक हेयर है, बट माय डॉग हैज़, लेकिन मेरे कुत्ते के ब्राउन फर हैं। क्या है, ब्राउन फर है, ये ब्राउन कलर के फर हैं, जो कुत्ते के ऊपर बाल होते हैं उसे फर कहते हैं, वो हेयर नहीं होते हैं, है ना। अब यहाँ पर हैज़ का मतलब क्या होता है कि किसके पास, माय डॉग हैज़, मेरे कुत्ते के पास। ये के के लिए, किसी के पास कोई चीज़ होती है तो उसके लिए हैज़ हैव लगाया जाता है। ये हमने ट्रांसलेशन की सीरीज़ में भी पढ़ाया हुआ है। तो मुझे आशा है यहाँ तक समझ आया होगा। आई हैव ब्लैक हेयर, मेरे ब्लैक हेयर हैं, बट लेकिन माय डॉग हैज़, मेरे कुत्ते के ब्राउन फर हैं। I speak, मैं बोलती हूँ, but my dog barks, but मेरा जो कुत्ता है वो बार्क करता है, भौंकता है, वो बोलता नहीं है। स्पीक का मतलब बोलना, बार्क का मतलब भौंकना। I do not have a tail, मेरे पास नहीं है क्या, पूंछ, मेरे पास पूंछ नहीं है, but my dog has a tail, लेकिन मेरे कुत्ते के पूंछ है। तो इंसानों के पूंछ नहीं होती है, डॉग्स के पूंछ होती है।
I have two legs, मेरे दो पैर हैं, एंड टू आर्म्स, और दो हाथ हैं। बट माय डॉग हैज़, लेकिन मेरे कुत्ते के फोर लेग्स हैं, उसके क्या है, चार पैर हैं। ठीक है, उसके चार पैर हैं। इंसानों के दो पैर होते हैं और जानवरों के चार पैर होते हैं। Okay, I have two small ears, मेरे दो छोटे कान हैं। कैसे कान हैं? छोटे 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 कान हैं मेरे, देख रहे हैं यहाँ पे छोटे छोटे कान। बट माय डॉग हैज़, लेकिन मेरे कुत्ते के टू लार्ज ईयर्स, उसके कैसे कान होते हैं? इंसानों के मुकाबले थोड़े बड़े कान होते हैं, इंसान के मुकाबले बड़े कान होते हैं, है ना। I have two small ears but my dog has two large ears. ठीक है, इनको कॉपी पर लिख कर इनके मीनिंग भी साथ साथ ज़रूर लिखते रहिएगा। I have a small tongue, मेरी एक छोटी जीभ है। कैसे? बिल्कुल छोटी सी जीभ है। But my dog has a big tongue, लेकिन एक कुत्ते के कैसे होते हैं? बड़े टंग होते हैं, बड़ी जीभ होती है। अब इसी की दूसरी कहानी और पढ़ लेते हैं, मोती एंड बिंदी। मोती और बिंदी, है ना, इसका क्या मतलब हुआ? मोती और बिंदी। I have an old dog, मेरे पास एक पुराना कुत्ता है। हिज नेम इज़ मोती, उसका नाम क्या है? मोती। ही स्लीप्स, वह सोता है, ऑल द टाइम, वो हमेशा सोता रहता है। I have an old dog, his name is Moti, he sleeps all the time. इस वीडियो को बनाने का, इस सीरीज़ को बनाने का सिर्फ एकमात्र लक्ष्य है कि जितने भी लोग हमसे जुड़े हुए हैं तीन लाख से ज़्यादा, वो रीडिंग कर सकें और उन्हें समझ सकें। तो इस सीरीज़ में लगभग दस वीडियो आएंगी, तो वीडियोस को लगातार ज़रूर देखते रहिएगा और शुरू से हमारी वीडियोस देखने के लिए follow description. I also have a little puppy, मेरे पास भी एक छोटा पपी है। पपी क्या होता है? डॉग के बच्चे को, मतलब कि पिल्ले को पपी कहा जाता है। I also have a little puppy, her name is Bindi, उसका नाम क्या है? बिंदी। अब ये हर है यहाँ पर, तो हर किसके लिए यूज़ किया जाता है? लड़की के लिए, है ना, मतलब वो एक पिल्ली है, पिल्ला नहीं है। ठीक है। She likes to run and bark, उसे लाइक्स टू, लाइक्स टू का मतलब क्या होता है? जब आपको कोई चीज़ पसंद हो, जो आप अपनी पसंद से करते हैं। रन एंड बार्क, उसको दौड़ना और भौंकना बहुत पसंद है। छोटे पिल्लों को देखा होगा आपने भौंकते हुए, है ना, तो उन्हें दौड़ना और भागना बहुत पसंद है। सी लाइक्स, सी कौन है? ये जो हमारी पिल्ली थी, अभी हमने ऊपर बात की थी। Bindi jumps up and down, Bindi jump करती रहती है कहाँ? अप एंड डाउन, ऊपर और नीचे, ऊपर नीचे कूदती रहती है। शी लव्स टू प्ले, उसे खेलना बहुत अच्छा लगता है। प्ले का मतलब खेलना, लव्स का मतलब अच्छा लगता है। शी लव्स टू प्ले, उसे खेलना बहुत अच्छा लगता है।
Bindi barks a lot. Bindi क्या करती है? बार्क करती है, भौंकती है। अ लॉट, अ लॉट का मतलब बहुत। बिंदी बार्क्स अ लॉट, वो बहुत भौंकती है। सी वेक्स मोती अप, वह मोती को उठाती है। दे प्ले टुगेदर, वे साथ में खेलते हैं। टुगेदर का मतलब क्या होता है? साथ में, एक साथ मिलजुल कर। सो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो और काफ़ी चीज़ें इससे सीखने को मिली हो। इन शब्दों के अर्थों को भी लिख लीजिएगा और इन शब्दों को बार-बार लिखने की कुछ इस तरह से कोशिश कीजिएगा। जो डिफ़िकल्ट वर्ड है उसकी मीनिंग ढूंढिए और उसकी स्पेलिंग को बार-बार लिखिए। अगर आप इसी तरह से मात्र तीस दिन अभ्यास करेंगे तो इंग्लिश पढ़ना, लिखना और उनकी स्पेलिंग्स, उनका मतलब जानना आप सीख सकते हैं बेसिक लेवल पर। यह बुक थोड़ी बेसिक लेवल की है क्योंकि मेरे चैनल से बहुत सारे बच्चे बेसिक लेवल की इंग्लिश सीखते हैं। आगे हम कठिन लेवल की भी रीडिंग करवाएंगे। Thanks for watching this video. We will meet again in our next upload. You can learn Hindi also with our AMT classes. There are 500 videos on our channel. So please check out AMT classes.